Hello programmers, welcome to my channel Tarun sir. So guys, इस वीडियो में मैं आप लोगों को c Language में एक बहुत ही बेसिक प्रोग्राम बनाना सिखाऊंगा, जिसमें हमें circle की रेडियस के आधार पे उसका एरिया कैलकुलेट करके प्रिंट करना है। सो गाइज, आइए स्टार्ट करते हैं। सो मैंने डेवलपर सी प्लस स्टार्ट किया, न्यू फाइल मैंने बना दी कंट्रोल एन से। सबसे पहले हम हमारा बेसिक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। So this is hash include S T D I O dot H, int main and return 0. So this is our basic structure. Guys, अब एक बात देखिए कि <clears throat> area of circle के लिए हमें क्या चाहिए होता है। देखिए, area of circle का जो फार्मूला है हमारे पास वो होता है पाई आर स्क्वायर। सो आर का मतलब यहाँ पे होता है रेडियस। अब आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है कि एक तो पाई c Language में एग्जिस्ट नहीं करता है, तो इसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू जो है 3.14 वो हम ले लेंगे। दूसरी बात, ऐसे हम नहीं लिख सकते 3.14 आर आर, है ना, तो हमें इसको लिखना होगा इंटू आर इंटू आर, क्योंकि स्क्वायर या पावर के लिए कोई ऑपरेटर हमारे पास सी में अवेलेबल नहीं है। तो आर का स्क्वायर बनाना है तो हमें आर इंटू आर ही लिखना पड़ेगा और उसको मल्टीप्लाई कराएंगे हम 3.14 से। सो गाइज, अब अच्छा यहाँ पे भी प्रोबेबिलिटी क्या बनती है, एक पॉइंट वाली वैल्यू है, है ना, तो संभावना ये बनेगी कि जो एरिया आएगा वो किस में आएगा, हमेशा एरिया इन पॉइंट्स आएगा, राइट, पॉइंट्स में आएगा ना, डेसिमल में आएगा, राइट। सो हमें जो एरिया वेरिएबल लेना होगा वो हम किस तरह का लेंगे, मैंडेटरीली कंपल्सरी हम किस फॉर्म में लेंगे, या तो फ्लॉट लेंगे या फिर डबल लेंगे, क्योंकि हमने पढ़ा है कि फ्लॉट या डबल डेटा टाइप में ही पॉइंट वाली वैल्यू स्टोर हो सकती है, इंट में स्टोर नहीं हो सकती है। अगर इंटीजर वेरिएबल लेंगे तो एरिया स्टोर तो होगा लेकिन पॉइंट के बाद वाला पार्ट डिस्कार्ड होता जाएगा। सो गाइज, आइए एक बार कोड लिख लेते हैं इसका हम लोग। सो यहाँ सबसे पहले मैंने एक <clears throat> इंटीजर रेडियस बना दिया। आप चाहो तो इंटीजर को भी पॉइंट्स में ले सकते हो, अगर आपको रेडियस को पॉइंट्स में इनपुट लेना है तो। मैं अभी पॉइंट्स में नहीं लेना चाह रहा हूँ, इसलिए मैंने इंटीजर रेडियस रख दिया। सिमिलरली हमने एक फ्लॉट वेरिएबल बना दिया, आ, इसको हमने बना दिया एरिया नाम से। नाउ हमने यूजर को मैसेज दिया, enter radius of the circle, fine, and scanf लगा के हमने रेडियस की वैल्यू को कराया यूजर से इनपुट। ओके, नाउ हमने फार्मूला पुट ऑन किया, यहाँ पे फार्मूला रख दिया हमने। Formula will be 3.14 into radius into radius. अच्छा, अब देखिए आप ऐसा नहीं लिख सकते कि आप यहाँ पे लिख दो आर इंटू आर, क्योंकि अब आर कोई वेरिएबल नहीं है हमारे पास, वेरिएबल क्या है, रेडियस है। सो हमें रेडियस इंटू रेडियस लिखना पड़ेगा। अगर आर इंटू आर लिखेंगे तो सिंटेक्स एरर आ जाएगी इस जगह पे, क्योंकि हमारे पास वेरिएबल आर ना होके रेडियस है। ठीक है, इसके बाद हमने सिंपली प्रिंट करा दिया Area of circle with radius percent d is percent f okay so हमने पहले प्रिंट करा दिया रेडियस को देन हमने प्रिंट करा दिया एरिया को। ठीक है गाइस नाउ एक बार इसका ड्राई रन देख लेते हैं कि ये काम कैसे करेगा। सो, सबसे पहले देखिए प्रोग्राम के अंदर आएगा। ये वेरिएबल हमारा क्रिएट हो जाएगा radius so this is radius and then ये area variable so this is our area variable ये भी बन गया मेमोरी में। देन ये वाला प्रिंट एफ चलेगा तो हमारी आउटपुट स्क्रीन पे ये सपोज हमारी आउटपुट विंडो है, यहाँ लिखा हुआ आएगा enter radius of circle, right, of the circle okay then यहाँ पे कर्सर ब्लिंक कर रहा है, वो कर रहा है ब्लिंक इस स्कैनएफ की वजह से। सो, हमने टाइप किया टेन और एंटर प्रेस किया, तो जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे ये टेन कहाँ चला जाएगा, इस रेडियस वेरिएबल में जाकर के स्टोर हो जाएगा। फाइन देन नेक्स्ट स्टेटमेंट पे आएगा, ये बैकग्राउंड में परफॉर्म होगा टेन इंटू टेन और थ्री पॉइंट वन फोर, राइट। तो three point one four into ten हो गया हमारे पास में thirty one point four into ten हो गया three one four point zero zero zero, ठीक है। सो ये स्टोर हो जाएगा three one four point zero. Now ये वाला प्रिंट एफ जब चलेगा तो ये प्रिंट कराएगा area of circle with radius percent D. इस परसेंट डी की जगह क्या आ जाएगी, इस रेडियस की वैल्यू, एंड इज फिर परसेंट एफ, इस परसेंट एफ की जगह क्या आ जाएगी, इस एरिया की वैल्यू। तो हमारा आउटपुट बन जाएगा area of circle with radius ten is three one four point zero. बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि पॉइंट के बाद जीरो आएगा, बट परसेंट एफ क्या करता है, पॉइंट के बाद में बाय डिफॉल्ट छः डिजिट देता है। तो पॉइंट के बाद में जो हमारे पास यहाँ पे नंबर ऑफ जीरोज होंगे वो एक ना हो करके कितने होंगे, टोटल छः होंगे गाइस, ठीक है। अच्छा, एक चीज और मैं आपको बताना चाहूँगा, लाइक यहाँ पे मैंने अभी टेन इनपुट दिया था, सपोज मैं अगर यहाँ पे इनपुट देता फाइव, ठीक है, तो हमारा रिजल्ट बनता three point one four into five into five. So ये पॉइंट में वैल्यू आती, राइट, तो वो पॉइंट में वैल्यू इस एरिया में स्टोर होती, देन वो प्रिंट हो जाती। सो ये मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इसको हम कर लेते हैं सबसे पहले अभी सेव, एंड सेव करने के बाद हम इसको कंपाइल एंड रन करके देखते हैं। सो मैं गया सेव में, ये सी फोल्डर है मेरा, यहाँ मैंने सेव कर दिया इसको एरिया ऑफ सर्कल नाम से। Okay, this is saved. Now इसको हम कंपाइल एंड रन कर लेते हैं।
सो मैंने इनपुट दिया यहाँ पे five and area of circle with radius five is seventy eight point five and देखिए आप पाँच के बाद में पाँच जीरो आ रहे हैं, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारा परसेंट एफ है वो छः डिजिट्स प्रिंट कराता है, राइट। ठीक है। सो गाइज इस कोड को अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप मेरे गिटहब प्रोफाइल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उस पर क्लिक करें एंड जैसे ही आप गिटहब पे जाएंगे वहाँ पे आपको Notes नाम की एक रिपोजिटरी मिलेगी। Notes के अंदर c लैंग्वेज का फोल्डर बना हुआ मिलेगा एक सी नाम से, इस तरह का कुछ देखिए, इस तरह का आपको मिलेगा कुछ github dot com slash Tarun sir slash notes, ठीक है। सॉरी मैं सीधा Notes पे चला गया, आपको Tarun Sir करना है, उसमें भी Tarun Sir नहीं है, सॉरी तरुण वर्मा है मेरा लिंक। ओके, सो इसमें जब आप जाएंगे तो आप लोगों को यहाँ पे रिपोजिटरीज मिलेंगी। इसके अंदर आपको रिपोजिटरी मिलेगी Notes की। Notes में जब आप जाएंगे तो आपको एक रिपोजिटरी मिलेगी c लैंग्वेज के लिए फोल्डर, ठीक है। इस c लैंग्वेज में जब जाएंगे तो आपको यहाँ पे आपका कोड मिल जाएगा, आप फाइल के नाम से सर्च कर सकते हैं। सो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ मेरे वीडियोस को, मेरे चैनल को शेयर करें। साथ ही साथ आप लोग मेरे वीडियो को लाइक एंड कमेंट भी करें और इसके अलावा मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड ज्वाइन भी करें। Thanks for watching this video guys.